हेलो दोस्तों मैं राज कुमार अब तमाम भीवर्स का इस यूट चैनल लर्ण वित्मी प्रेवार फिर से बहुत-बहुत श्वागत करता हूं दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं ओ डबल्यू के उच्चारन पर ओ डबल्यू बहुत ही बेवफा किश्म की है क्योंकि ये कभी कॉस्ट्यूम पहन कर बार में और कभी यूनिफॉर्म पहन कर कॉलस में जाया करती है अर्थात ओ डबल्यू के जो दो उच्चारन होते हैं उस पर देखेंगे कभी ओ डबल्यू आउ का उच्चारन देता है और कभी ओ डबल्यू ओ का उच्चारन देता है इसके पिछले वाले वीडियो में हम चर्चा किये थे ओ यू के विभिन उच्छारन उपर और आज चलिए देखते हैं ओ जबलियू के दो साउंड्स पर आधारित ये सबी वर्ड्स को देखिए मैं हर एक वीडियो में एक ही बात पर इंफेसाइज कर रहा हूं कि यह जो वीडियो मैं बना रहा हूं वह शौन पर आधारित हैं आप वर्ड्स को सीखें उसका सही उच्छारन करें उसका हर एक समय पर्यास करें चाहें रूम में हो या बास्रूम में हो हमेशा इसक उच्छान करने का प्रियास करिए और अपने जीवा पर बैठा लीजिए ताकि आप सोच करके न बोलें यह automatically आपके जुबन से निकल जाए इतना प्रियास में शक्ती होनी चाहिए आप प्रियास करिए हमेशा प्रियास रत रहिए तभी शफलता आपके कदम चुमेगी अन्य लेकिन जब मैं इसे दे रहा हूँ तो आप इसे लेने का प्रियास करें तब ही आपका अस्तर समाज में या किसी संस्था में उपर आ सकता है अगर आप किसी भी वर्ड का गलत उचारन करते हैं तो यह समाज पर भी इसका बुरा प्रभाव परेगा और आपको आप जिसे आदेश दे रहे हैं या जिस पर आप अपना मोनोपोली चलाते हैं या सिक्षित ब्यक्ती पर बोलते हैं तो वो उल्टे ही आपको गलत ठाराएगा और आपको लज़ा का समन करना पर सकता है इसलिए इसे देखिए और इसे हमेशा आपने साथ रहिए चुकि यह सब वर्ट्स जो है सिर्फ आपको लर्ण करने से ही प्राप्त हो सकता है चुकि यह रूल जो है वो रिजिट रूल नहीं है यह फ्लक्सिबल रूल है यह कभी आउ कभी ओके उचारन दे रहे हैं तो देखते हैं शुरू करते हैं यहाँ पर देखिए यह सभी जो वर्ड्स आप देख रहे हैं इस कॉलम के इंतरगत सभी में ओड़ल्यू का उचरन आउ है जैसे इसे परहेंगे हम ब्राउज ब्राउज यहाँ पर देखिए ब्राउज उसी तरह इसे परहेंगे क्राउन देखिए पराउन वर्ण फ्राउन देखिए मजए लिए हैं इसे ब्राउड्डर्खोल ओपिए में वालति ब्राउज प्रोंषिन वाव, नाव, नाव, अलाउ, अलाउ, डाउन, डाउन, ब्राउन, क्लाउन, ड्राउन, ड्राउन, इसे टाउन, टाउन, देखें हैं आपर ओ डबलीू का आउ शौंट आ रहा है, टाउन, टाउर, टाउर, पाउदर, क्राउड, क्राउड, आउल, अब देखिए, ओड़ जो है, सब्द के शुरू में भी आ सकता है, मध्ध में भी और अंत में भी, जैसे देखिए, यहां भी देखिए, सब्द के मध्ध में भी, जैसे फ्राउन को देखिए, क्लाउन को देखिए, और शब्दों की अंत में भी आ सकता है, जैसे इसे एलगू को देखिए, तो यहां पर आउल, बाउल, बाउल, अब, ओ जबली का दूसरा चरण, ओ होता है, ओ, जैसे ग्लो, फ्लो, होलो, फोलो, बिलो, ग्रो, बोरो, एरो, बेलो, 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 देखिए, यहां पर, यहां पर आप देख रहे हैं, यह दोनो, यह दोनों में जिफ्रेंस है, यहां पर एक सिंगल एल है, और यहां पर जबल एल है, तो इसे बिलो, और इसे बेलो, उसके बाद, ब्लो, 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 ओनर, ओनर, इसे लो, इसे शोरो, शोरो, एल्बो, एल्बो, श्लो, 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 टो, शेडो, शेडो, श्नो, श्नो, मो, मो, क्रो, क्रो, नो, नो, अब देखिए, ये सभी सब्दों का उचरन मैं कर दिया, लेकिन एक शब्द भी अलग-अलग धंग से पढ़ा जाता है, जिसे अगर आप एक वर्ड लिजिए, जिसे हम लेते हैं, इसे आप क्या पढ़ेंगे, इसे तो नियमानुसार आप, या तो आउ का सौंड दीजिएगा, या तो ओ का सौंड दीजिएगा, और ये दोनों ही सही है, इसका दो उच्चारन है, एक है, बो, नौर्मली ओ के तरह, और दूसरा है आउ के तरह, बाउ, एक बो, एक बाउ, अब देखिए, एक ही वर्ड है, लेकिन इसका उच्चारन दो है, दो उच्चारन हुआ, अर्था दो मीनिंग हुआ, पहले बो, मतलब धनुश, अगर हम इसे बाउ पढ़ते हैं, बाउ, तब इसका अर्थ हो जाएगा, बिंती करना, या किसी के समक्ष अपना सिर, जुकाना, अनुनाय बिने करना, प्रार्थना करना, दीके बाउ, तो ये, आपका था, O, W, के मुख्यता, विशेस्ता, दो उच्चारन, आप इसे प्रैक्टिस करें, मैं धेर सारे वर्ड को, कि आपका जो प्रनांसियेशन स्कील है, वह बढ़ें, आपका जो रिडिंग स्कील है, वह बढ़ें, और आप विशुद्ध उच्चारन करने में शक्चम होएं, तो आज के बड़ियों बस इतना ही, फिर आगे मिलते हैं, और देखते हैं, मिक्स्ट वाउल के अन्य शब्दों को, लेटर इसको, तब तक के लिए धन्यवाद,